इस समय हमें अपने mogra के पौधे पर कुछ ज़रूरी काम कर लेने चाहिए ताकि आने वाले गर्मी में हम अपने mogra के पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकें और mogra के पौधे में अच्छी ग्रोथ हो, अच्छी फ्लावरिंग हो। तो कौन से काम है जिसे हमें करने चाहिए, तो वीडियो में हम आगे बताते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Gardening with Happiness में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों ये है mogra का पौधा। mogra का पौधा डोरमेंसी का पीरियड चल रहा था, अब इस समय इसका डोरमेंसी का समय ख़त्म हो गया है। अब ये फ्लावरिंग करने का इसका सीज़न आ गया है। तो हमें mogra में कुछ ऐसे काम कर लेने चाहिए ताकि हम अपने पौधे से ज़्यादा अच्छी कलियां पा सकें, अच्छी फ्लावरिंग पा सकें। इस समय आपके mogra के पौधे पर जो इधर उधर ब्रांचेस फैली हैं उसको आपको काट कर हटा देना है। और इसके बाद आपके mogra के पौधे में अगर रूट बाउंड हुआ है तो आपको रूट प्रूनिंग भी करना है और ब्रांच को, ब्रांच की भी प्रूनिंग करना है। लेकिन सभी पौधे की रूट प्रूनिंग नहीं करना है। जिस पॉट में आपका रूट अगर ड्रेनेज होल से बाहर आया हो उसी पौधे को आपको करना है। अगर आपके किसी भी पौधे में रूट बाउंड हुआ है, अगर वो पौधा फ्लावरिंग कर रहा है तो अचानक से अगर वो मिट्टी ड्राई हो जा रही है या तो पानी नहीं सूख रही है तो आप समझ जाइएगा कि उस, उसमें रूट बाउंड हुआ है। तो ये देखिए मेरा जो पौधा है ये रूट बाउंड हो चुका है। आप ड्रेनेज होल से देखिए मेरा रूट जो है कि बाहर आ गया है। अब मैं इस पौधे को बाहर निकालूंगी। तो हल्का हल्का आपको बाहर निकालने के लिए मिट्टी को थोड़ा इस तरह से आपको लूज करना है। आपको हल्के ही हाथ से इसको थोड़ा बहुत लूज करने के लिए इस तरह से करना होगा। अगर आप ज़्यादा कस के कर देंगे तो शायद आपका पॉट टूट भी सकता है। तो यहाँ पे देखिए हमने ऐसे धीरे धीरे से करके अपने पौधे को मैं बाहर निकालूंगी। इस तरह से देखिए हमने पौधे को बाहर निकाल लिया है और ये काफ़ी ज़्यादा रूट बाउंड हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें रूट हो चुका है। अगर हम इसको ऐसे ही छोड़ देते तो ये अच्छे फ्लावरिंग नहीं करता, वैसे ही शौक में ये पड़ा रहता। तो इस समय हमें इसके रूट को प्रून करना है। अब मैं इसको जो रूट है उसको मैं अलग कर दूंगी, जो मोटे-मोटे रूट है मैं उसको काट दूंगी। आप ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि इस तरह से मैं अगर काटूंगी तो किसी भी तरह से पौधे में ख़राबी आ जाएगी, बिल्कुल नहीं। आपको जितना रूट बाउंड हुआ है उतना सारी मिट्टी को अलग कर लेना है और जो मोटे-मोटे रूट है आप मोटे रूट को भी काट देना है और जो पतले रूट है उसको भी काट कर अलग कर देना है।
रूट बाउंड होने से पौधे में किसी भी तरह का कोई रिस्पांस नहीं होता है, ना ही उसमें अच्छी फ्लावरिंग आएगी और ना ही पौधे में ग्रोथ होगी। तो अच्छी फ्लावरिंग के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए हमें रूट को अलग करना है। इस तरह से आप अगर काट देंगे तो आपके पौधे में किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। अगर इस समय आपके मोगरा के पौधे में किसी भी पौधे में इस तरह की सिचुएशन आ रही है तो आप भी इस टाइम पर ये काम आप कर सकते हैं। तो आने वाले मौसम में, आने वाले सीज़न में आप मोगरा से अधिक ज़्यादा से ज़्यादा फूल पा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने सारे रूट को अलग कर दिया है और थोड़ी सी मैं मिट्टी इसमें से और भी हटा दूँगी ताकि जो जितने रूट है वो लूज हो जाए और अगर इसमें कोई मोटा रूट निकल रहा है तो उसको भी आपको छांट कर अलग कर देना है। अब देखिए इतनी ढेर सारी मैंने रूट को निकाल लिया है। अब इसमें जितनी रूट है, जो मिट्टी में सारे रूट है, मैं उसको अलग कर दूँगी। अगर थोड़ा बहुत इसमें रह भी जाती है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब उसी पॉट में मैं इसी पौधे को फिर से रिपोर्ट कर दूँगी। तो यहाँ पे जो मेरी मिट्टी है, ये मिट्टी बिल्कुल सही है, इसमें किसी भी तरह का कोई फंगस नहीं लगा है। और जो रूट था उसको मैंने अलग कर लिया है। जो छोटे, जो बहुत पतले हैं, अगर इसमें थोड़ा बहुत रह भी जाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं अपने गमले में आधा मिट्टी मैं भर लूँगी और उसी में पौधे को लगा दूँगी। तो यहाँ पे देखिए हमने पौधे को सेट कर दिया है। अब अगल-बगल इसमें मिट्टी को मैं और डाल दूँगी। मिट्टी को डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा बहुत खाद भी दूँगी ताकि ये अच्छे से ग्रोथ करे। अच्छी ग्रोथ को पाने के लिए, ग्रोथ को मजबूत करने के लिए मैं कौन सा खाद यूज़ करती हूँ, तो यहाँ पर देखिए हमने वर्मिंग कंपोस्ट लिया है। आप कोई सा भी कंपोस्ट ले सकते हैं, लीफ कंपोस्ट हो गया या तो गोबर की खाद हो गया या वर्मिंग खाद, आप कोई सा भी खाद लेकर पॉट के हिसाब से आप 100-200 ग्राम खाद इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद अब आपको इसमें कुछ और दो चीज़ें मैं मिलाऊंगी, आप चाहें तो उसको भी यूज कर सकते हैं। इस तरह से चारों तरफ हमने खाद को फैला दिया है। अब मैं इसमें ये है नीम की खली, आप एक चम्मच या दो चम्मच आप नीम के खली का यूज भी कर सकते हैं। अगर आपके पास नीम के खली नहीं है तो आप हल्दी का भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमने उसके बाद यहाँ पर हमने एक चम्मच एप्सम सॉल्ट लिया है। ये पौधे की रिपोर्ट को शॉक से बचाता है। अब इसके बाद हमने यहाँ पे एक चम्मच बोन मील लिया है। अगर आप बोन मील यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो रॉक फॉस्फेट का भी यूज़ कर सकते हैं। बोन मील बहुत ही स्लो रिलीज़ खाद है। ये पौधे को बहुत मजबूती देता है, कैल्शियम भी रूट को मिलता है, तो इससे रूट काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाता है। अब उस पर एक लेयर आपको मिट्टी को लगाना है। गमले को हल्का सा ऐसे हिलाकर आप मिट्टी को सेट कर दीजिए। सेट करने के बाद गमले पूरा ऊपर तक आपको मिट्टी नहीं भरना है, एक से डेढ़ इंच तक आपको पॉट को खाली रखना है, ताकि आप जब भी पानी दें तो पानी अच्छे तरीके से उसमें आ जाए और आप जब भी कोई खाद वगैरह दें तो आप आराम से खाद भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने मिट्टी को उसमें अच्छे तरीके से फिल कर दिया है और हल्के हल्के हाथों से मैं दबा दे रही हूँ ताकि मिट्टी अच्छी तरीके से उसमें सेट हो जाए। इस तरह से हम खुरपी के सहारे या आप किसी चीज़ के सहारे मिट्टी को दबा दीजिए। दबाने के बाद अब आपको इसमें पानी देना है। खूब अच्छी तरीके से आप मिट्टी दबा देंगे तो पौधा बिल्कुल सेट हो जाएगा और काफ़ी अच्छी तरह से बैठ भी जाएगा। तो इस तरीके से आप पौधे को रिपोर्ट कर सकते हैं अगर मोगरा का प्लांट रूट बाउंड हुआ हो तो। तो इसको अब सेट करने के बाद अब मैं इसको क्या करूँगी, इसमें मैं पानी दूँगी। अब आप देख सकते हैं कि हमने कितना ज़्यादा रूट निकाला है। रूट काफ़ी मोटी भी है और काफ़ी हेल्दी भी है। इससे ये पता लग रहा है कि हम जो पौधे में खाद दे, देते थे वो अच्छे से ऑब्ज़र्व करता था, इस वजह से काफ़ी अच्छी इसमें रूट आ गई है। अब हमने पौधे को लगा दिया है। अब पौधे में आपको क्या करना है कि जो ब्रांच है इधर उधर जो ब्रांच है फैली है आप उसको काट देंगे, क्योंकि इसमें रूट प्रूनिंग और ब्रांच प्रूनिंग दोनों करना बहुत ही बेहद ज़रूरी है। आप दोनों कर देंगे तो आपके पौधे में ज़्यादा ग्रोथ आएगी और ज़्यादा ब्रांच आएगी। अगर आप एक ब्रांच काटेंगे तो उसी ब्रांच में दो से तीन ब्रांच आएगी, इससे आपका ब्रांच पौधा जो है काफ़ी घना और बुशी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरे जो ब्रांच इधर उधर थी मैंने सारे ब्रांच को काट कर हटा दिया है। तो आप चाहे तो जो ब्रांच आप काट रहे हैं उसका कटिंग भी आप लगा सकते हैं। तो देखिए हमने सारे ब्रांच को काट दिया है। अब ये जो पौधा है वो धीरे धीरे और ग्रोथ करेगा और ब्रांच काफ़ी ज़्यादा इसमें ब्रांच आ जाएंगी।
अब इसके बाद मैं अपने पौधे में पानी दे दूँगी। आप जब भी पानी दीजिए तो पॉट को एकदम भरकर पानी दीजिए ताकि आपका जो ये पानी है ड्रेनेज होल से बाहर आ जाए, ताकि जो मिट्टी, जो पौधा हमने लगाया है वो मिट्टी में बिल्कुल सेट हो जाए और जब पानी नीचे से ड्रेन हो जाएगा तो पूरे पौधे में पानी हो जाएगा, जिससे कि उसका जो रूट है वो मिट्टी में अच्छे से पकड़ लेगा। तो यहाँ पे हमने जो पौधा काटा था, आप चाहे तो उसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। इस टाइम पर आप कटिंग भी लगाएंगे तो कटिंग पकड़ लेगी और आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा पौधे हो जाएंगे। तो इसको मैं क्या करूँगी, इसको मैं अलग करके अलग कर दूँगी। अलग करने के बाद मैं इसकी कटिंग लगा लूँगी। अब आप जब भी पौधा रिपोर्ट करिए या तो फिर ब्रांच को प्रून करिए तो उसके बाद आपको सादे पानी से स्प्रे करना है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम ब्रांच को कट करते हैं तो बहुत जल्दी सूख जाता है। सूखने के बाद वो सूख जाता है तो उसमें कोई नई ब्रांच नहीं आती है। तो आप खाली सादे पानी से आपको स्प्रे करना है। आप सुबह के टाइम स्प्रे कर देंगे तो ये दिन भर में अच्छी तरह से सूख जाएगा। अगर आप शाम को करेंगे तो इसमें पत्तियों में फंगस लगने का डर रहता है। तो आप सुबह में एक बार ज़रूर इसमें पानी, सादे पानी का आप स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसा करती हूँ, मैं ब्रांच को हमेशा थोड़ा सा भिगा देती हूँ ताकि उसमें अच्छे से ग्रोथ आए और कोई भी ब्रांच सूखने न पाए। तो दोस्तों यही जो काम था आप फरवरी के महीने में आप अपनी mogra के पौधे पर कर सकते हैं, जिससे कि अच्छी फ्लावरिंग आए। अब इसके बाद पानी देने के बाद आपको इसको दो दिन के लिए आपको शेडी एरिया में रखना है। फिर इस समय ठंड का मौसम चल रहा है तो आप दिन भर की धूप में इसको रख सकते हैं। उसके बाद और एक बात और दोस्तों, आप सभी गम पौधे की आपको रूट प्रून नहीं करना है। आप इस समय अगर mogra के पौधे की रूट प्रूनिंग करना चाहते हैं तो आप पौधे को पहले चेक कर लीजिए। जिस पौधे में आपको ड्रेनेज होल से अगर कोई रूट बाहर आई हो तो उसी पौधे को आपको रूट प्रूनिंग करना है और सभी पौधे को बिल्कुल ही नहीं करना है। अगर रूट बाउंडिंग नहीं हुआ है तो आप बिल्कुल ही मत करिए। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक शेयर कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।